आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसा ड्रिंक जिसे मैजिक ड्रिंक भी बोल सकते हैं। जी हाँ, मैजिक ड्रिंक, क्योंकि इस जूस में गुणों का भंडार है। जी हाँ, आज मैं शेयर कर रही हूँ धनिया जूस। ये गैस, एसिडिटी और मोटापा के लिए तो रामबाण की तरह काम करेगा। जिनको कब्ज और एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है उनके लिए भी बहुत ही असरदार है। स्पेशली ये उन लोगों के लिए आज मैंने ये ड्रिंक बनाया है जो अपनी मोटापा से परेशान है, फैट से परेशान है, तो उनके लिए ये जूस बना रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं जूस बनाना। इसके लिए लेते हैं धनिया पत्ता, अच्छे से धो के इसको ले लेना है। अब लेते हैं आधा नींबू, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक चम्मच अजवाइन। जी हाँ, अजवाइन में भी गुणों का भंडार है, इसकी जितनी भी बात की जाए बहुत कम है। तो चलिए इसका जूस बनाते हैं। तो देखिए इस तरह से इसको ले लेना है। धनिया पत्ता को कट करके मिक्सी के जार में डाल देना है। बहुत ही आसान है और बहुत ही इजी वे में ये जूस बन जाएगा। अब इसमें अदरक का टुकड़ा डाल देते हैं और अजवाइन वो डाल देते हैं। आधा कप पानी इसको ग्राइंड करने के लिए, बस इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेते हैं। तो बहुत ही आसानी से ये जूस बन जाएगा और ये देखिए एक पेस्ट तैयार हो चुका है। अब इसमें थोड़ी सी पानी और ऐड करेंगे। तो ये हमने एक गिलास जूस इसका बनाना है। तो मैंने एक साफ ग्लास ले लिया है शीशे की। अब इसमें आप रिमूव कर लीजिए, उसको अच्छे से छान लीजिए। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर दिख रहा है ना हरा हरा जूस। अब इसमें हम आधा आधा नींबू निचोड़ देंगे और थोड़ी सी काला नमक डाल के इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो रेडी हो गया ये हमारा जूस। ये जूस अगर आप मोटापा से परेशान हैं, अपने बढ़ते हुए वज़न से परेशान हैं, उनके लिए तो बहुत ही बहुत ही रामबाण का काम करने वाला है। अगर ये पंद्रह दिन अगर ये जूस वो पीते हैं तो उनको रिजल्ट दिखने लगेगा और इसको महीने दिन सेवन करना है तो उनमें तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा, मगर पंद्रह दिन में ही अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं। तो ये जूस एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। जिनको गैस का प्रॉब्लम है, जिनको एसिडिटी है, उनके लिए भी ये जूस बहुत ही फ़ायदेकारक है और इन इसको पीने के बाद तो इतना रिलैक्स फील होता है और अच्छी नींद भी आती है। तो एक बार ये जूस ज़रूर पिए सुबह के समय खाली पेट। हल्का अगर आप गुनगुना पानी मिला सकते हैं तो वो भी डालिए। तो ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइए।